बड़भागी वो बेटा है जो पितुमा का आज्याकारी है बड़भागी वो बेटा है जो पितुमा का आज्याकारी है माता अगर ऐसा हुकम है तो जिन्यगी पवित्र हमारी है सोने जननी सोई सुत बड़भागी बड़भागी पुत्र कौन है कि जो पितुमा के चरणे अनुरागी तनाय माते पितु तो सनिहारा दोर लब जननी सकल संसारा छोड चौदा बरसे हम भवन जाएंगे छोड चौदा बरसे हम भवन जाएंगे छोड चौदा बरसे हम भवन जाएंगे अरे होगा बन में गवन तो बन में बन जाएंगे बन में बन जाएंगे मुनिगाल मिलन बिसे से बन सबई भात हित मोर मुनियों से मिलन होगा सबी प्रकार से मेरा हित चारों दशाओं में तेही में ती तु आया सुपहो रे समते जननी तोर भरत प्राणे प्रिये पाव है राजू भरत प्राणे प्रिये पाव है राजू बीधी सब बीधी मोहे सन मोखे आजू जो न जाओं पन आयंसे हुका जा प्रथम गनिये मोहे मुढे समाजा क्योंकि मां हम इतने बड़े हुए लेकिन अफसोस सदा ये रहा हमे मात आया पिता किसी ने भी नहीं होको में ये अब तक दिया हमें मात आया बन जाने के लिए हमारा मन करता था क्यों करता था इसलिए हम बहुत विचारा करते थे कि थोड़ा सा समय बनों में दें क्यों फिर देखेंगे के दुख क्या है फिर देखेंगे के दुख क्या है जीबन जाब दुखी जानो में दें फिर देखेंगे लेकर मा आप खिंता न करें किसी बात की मैं बड़ी मा कौशलिया के पास जा रहा हूं लेकर मैं और राम मा कौशलिया के भवन पहुंचे तो मा कौशलिया दीप सजाय हुगे के राम राजा बनेगा दीप सजाय हुगे ख्या कह रही है खुसी में के मन की बड़िया में लाल तू हजारी है फूल तू हजारी है फूल तू गुलाबी है फूल मन की बगिया में लाल तू हजारी है फूल इक दिन पेटा मेरा राजा बनेगा राजा बनेगा महरा राजा बनेगा राजा बनोगे तो जैयो ना भूल राम बेटा मेरे प्राणों से प्यारे सवेरे तुमारा राज तरा खोना है राजा बनोगे तो जैयो ना भूल मन की बगिया का लाल तू हजारी है फूल आसा के पलने में ममता की दोरे आसा के पलने में ममता की दोरे पा में लिखी है मन जुमोरे चकोरे आसा के बेटा मेरे नेनों में जूल अरे आसा ये देखो मेरे नेनों में जूल मन की बगिया का लाल तू हजारी है फूल राम ने कहा मा ऐसा कभी हो नहीं सकता जीवन में मा कि ये लाल आपको भूल जाए राजा भी बन जाओंगा तो भूलने की कोई बात ही नहीं सपने में भी नी सोच पाएंगे हम क्योंकि राम ने कहा चंदा भी प्यारा है सूरज भी प्यारा पर सब उसे प्यारा ये ललना तुम्हारा और मा ये चाहती है कि पैरों में लगने ना पाए कभी शूल पैरों में लगने ना पाए कभी शूल मैं फूल हूँ अगर तो तू फूल की है मूल फूल अगर राम है तो फूल की मूल यानि जड़ मा कोशल्या है जड़ रू की मा कोशल्या न होती तो राम रू की फूल पैदा ही न होता अरे मन की बागिया का लाल तू है यारी है फूल राम कहने लगे मा तू कितनी अठी है तू कितनी भोली है और प्यारी प्यारी है ओ मा मेरी मा ओ मा मेरी मा तू कितनी है अपना नहीं तुझे सुख्य दुख्य कोई अरे मैं मुस्काया तू मुस्कायी में रोया तू रोय मेरे हखने पर मेरे रोने पर और तू बलहारी है ओ माँ मेरी माँ रात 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 जाग कर तूने अपने आखों को खराब कर लिया माँ दुखने लगी है मा तोरी अखिया अखिया दुखने क्यों लगी पुत्र के लिए जागी है तू आर गीले में खुद सो गई सूखे में मुझे सुलाया है मा दुखने लगी है मा तोरी अखिया मेरे लिए जागी है तू सारी सारी रतिया ये मेरी निंदिया पे अपनी निंदिया को ये तूने वारी है ओ मा मेरी पुत्र मा का रण कभी चुका नहीं सकता है जीवन में एक जनम नहीं हजार जन ले ले मा बच्चों की अर जान होती है और मा बच्चों की जान होती है वो होते हैं किसमत वाले जिनके मा होती है ये जो दुनिया है ये बन है काटों का और मा फुलवारी है ओ मा मेरी मा ओ मेरी मा लेकिन राम ने बता दिया सब कुछ राम ने कहा मा पिता दिने मुझे कानन राजु राजू पिता दीने मुझे कानन का राजु देख गया मा अर्पिता दिने मोह कानन राजू जो सब भाते मोरे बाड़े काजू वो मेरे लिए सुन्दर का लिए माँ आयखुगे हो मुदिते माने माता यही मुदे मंगल कानन जाता यह जब सुना माने तो मा रुदन करने लगी और मूछित होने लगी यह समाचार सुनकर के प्राणों से प्यारा बेटा राम बन के लिए जाएगा लेकिन राम ने मा को समाला और किसी प्रकार मना लिया कि मा चौदा बरसों के लिए बन में जाऊंगा और लोट कर आऊंगा और क्योंकि बन जाऊंगा तो बन जाऊंगा इसलिए मा आप किसी प्रकार की चिंता रगए जानकी ने जब सुना कि स्वामी बन जाने के लिए तैयार है तो मा कोशल लिया के पास आगई फीता हाथ जोड़ कर कहने लगी लज्जा को कैसे दूरी करूँ ये तो नारी का गेहना है लज्जा को कैसे दूरी करूँ मा ये तो नारी का गेहना है आप कह रहे हैं कि लज्जा को दूर करके कहो वेटी कैसे दूर करूँ लज्जा को मा पर माता आग्या देती हो तो कहती हूँ जो कहना है कहना क्या है मा मधिली माने कौसल पति से बरदान ले लिए दो चुन कर पहला तो भरत राज का है और पहला तो भरत राज का है दूसरा पन गवन का उनके और हैं आप पूजनिया उनकी आप मेरे स्वामी की पूजनिया है इसलिए मेरी बिना है आप से मा हैं आप पूजनिया उनकी जिनकी यह तुछे पुजारन है इसलिए आग्या की भिच्छा और इसलिए आग्या की भिच्छा लेने को खड़ी भिकारन है मा कोशनिया ने जब यह सुना के जानकी यह कह रही है साथ चलने के लिए ये बिधिना कैसा चक्रचा ये भीशन परिवरतन कैसा राज्या भिशेक होते होते चौदे है परसों का बन कैसा तू मुझे से पूछ रही बेटी मैं बन जाओं या रहूं यहां मैं कुझ से पूछ रही बेटी मैं प्रान कजू या जी यू यहां बेटा राम राम को बढाया माने और कहा जानकी यह कुछ कह रही है राम इसे समझाओ तो राम जी ने देखा कि जानकी के नेत्रों से असरुप धर रहे हैं कहने लगे राम जी सीते सीते क्यों रोती हो क्या धरा बेब नाओं में है सुखे दुखे हैं एक समाने उन्हें बल गिनी की आत्माओं में है मैं जान रहा हूँ पती वियोग तुम नहीं सिया सहत पाओगी आत्मा में अपने बल लाओ बल होगा तो रह जाओगी लिकर राम जी ने कहा यहीते अधिक धरम नहीं दूजा सादर सास ससूर पद पूजा सबसे बड़ा धरम क्या है सास ससूर के चलणों की सेवा करना नारी का पहला कर्टब है जानकी मैं कर्टब का पालन करूंगा पन में और तुम भवन में रहकर कर्टब का पालन करो आया सुमोर सास से वकाई सब भी दिभामिन भवन भलाई मेरी आग्या है सास की सेवा करो भवन में रहना ही भलाई है क्यों आपन मूर नीक जो चाहाऊ बचन हमार मान घर रहाऊ बचन हमार मेरे बचनों को मान कर घर पर रहो जानकी लेकिन जानकी ने कहा प्रानात एक पल के लिए मैं नहीं की पाऊंगे आपके विना आपके विना मैं नहीं रह पाऊंगे एक पल के लिए तो राम जी बोले क्या बोले आए कमल के कुसुम कैसी को मल कली करीलों में कब काली को यल पली आए कमल के कुसुम कैसी को मल कली करीलों में कब काली को यल पली पलंके नहीं पाउनी के दिया एक पल भी तुमने पलंके नीचे पैरनी रखा जानकी मिठला में तुम रही हो तो पलंके नीचे पैरनी रखा आयो ध्याम जब से आई हो तब से दास दासिया तुमारे केवा में लगे हैं और तुम पन की बास कर रही हो पन में चलेंगे बन को सुना है लेकिन देखा नहीं तुमने अरे पलंग के नहीं पाओ नीचे दिया नहीं बन में चल पाओगी ऐसी या क्योंकि अरे देखो कंचन कामनी देखो कंचन भवन में भली अरे कामनी अरो लाज बनती हो कंचन भवन में भली करीलों में कबो काली को यल पले जान की कहने लगी अगर बन में ना मुझे को ले जाओगे नाथ अगर बन में ना मुझे को ले जाओगे नहीं जिन्दा मुझे को यहां पाओगे अगर संग मुझे को ना ले जाओगे नहीं जिन्दा मुझे को तुम यहां पाओगे अर देखो बन में है मेरी देखो बन में है मेरी अबध की गली अगर आप संग में है तो बन भी आयोध्या हो जाएगा महराज अर देखो बन है हमारी अबध की गली करीलों में कब हो काली को यल पली कहने लगे राम जी माता पिता की तुम सेवा करो धीर जिसिया चौदा बरस को धरो क्यूंकि मत बिकल हो सुनो ऐ जनकी की लली करीलों में कब हो काली को यल पली इतना कहकर राम जी ने बहुत संजाया लेगें जानकी में एक भी बात ने चुनी राम जी की कहने लगे मैं प्रांट क्या दूंगी अगर आप मुझे साथ न ले गए तो राम जी ने सुजिकार कर लिया चलो तुम मेरे साथ इतना सुना गए लक्षमण दौड कर आगे लक्षमण दौड कर आए रोने लगे लक्षमण राम जी ने कहा लक्षमण उदास क्यों क्या बात है कहने लगे प्रांट आप मेरे प्रांट नाथ है मैं आपके साथ जाओंगा तो राम जी ने संजाया भावने भरा तेरे पे सूधन नाही राओ प्रध्धे ओरे ममे दोख्ष माही जो ले जाऊं तो मैं बन साथा सब बीदि हो यही अबद अनाथा अगर मैं तुमें ले जाऊंगा तो सप्रकार से अबद अनाथ हो जाएगा भरास्त त्रुगन निहाल में हैं लक्षमर और अगर अनाथ हो गया आयोध्या तो क्या होगा जासु राज प्रिये प्रजा दुखारी सोईन रप्य आवासे नरक आधिकारी वो राजा नरक कामी होगा अपने पिता जी नरक के बासी हो जाएंगे इसलिए ध्यान करो लक्षमर लेकर लक्षमर ने एक बात नहीं मानी एक भी बात तो राम जी ने कहा चलो तुम भी लक्षमर मेरे साथ जो होगा देखा जाएगा पिता जी के दर्शन करें चलकर उनसे अंतिम आदेश ले लें कीनों पहुँचे पिता जी के पास को भवन में तो महरानी के कही ने कहा तुम क्यों चले आया आपर तो मैं तो जाना चले जाना चाहिए और ये उतार दो अपने आभू शग और ये रास्ति पोशाक उतार दो यहाँ पे ये बनवासी भलकल बस पहन कर तुमें निकलना है ध्यान करो तो राम जी ने क्या किया कहने लगे रामे बनों को जाता है माता अरे ये ले लो अपने उतारने लगे अपने बस्त्रों को ताज उतारने लगे अरे ये ले लो अपने किरीक और कुंडल अरे इसी से जटा ये रखाता है माता रामे बनों को जाता है माता और ये ले लो अपने बस्त्र आभूशन ले लो ये अपने बस्त्र आभूशन मा अंगे भवूथी रमाता है माता अंगे भवूथी रमे बनों को जाता है मेरी माता रामे बनों को जाता है माता रामे बनों और बस अतार दिये आभूशन अतार दिये तीनों चले आयो ध्या के बाहर निकले कहने लगे क्या कहने लगे प्रिये बंदुगो कि हमको मिला बनवास हम बनवासी हो गए और छोड चले रनिवास हम बनवासी हो गए और हमको मिला बनवास हमको मिला बनवास हम बनवासी हो गए छोड चले रनिवास हम बनवासी हो गए ये गलिया ये गलिया और पन घट चौवारे लगते है मुझे को कितने ये प्यारे छोड चले हैं हम तो देखो ये सर्यू के किनारे मानो मिरा बिसवास हम बनवासी हो गए और छोड चले रनिवास हम बनवासी हो गए मत तुम भी कल हो ना यूं अपने मन में चौदा बरस को बन जाएंगे बन जाएंगे तो बन जाएंगे लोट के फिर आएंगे क्योंकि मानो मेरा बिसवास मानो मेरा बिसवास हम बनवासी हो गए छोड चले रनिवास हम बनवासी हो गए यह प्रसंग आप यहीं तक सुनें अगली कैसेट में आप सुनेंगे बने आत्रा का प्रसंग कुमार कैसेट आगरा के माध्यमते राजेंद्र दवारी विकल की आवाज में आप महत्पूल कैसेट सुनेंगे अगली कैसेट